Hello everyone, good morning, नमस्कार। एक मई 2022 और the Indian Express newspaper analysis में आपका स्वागत है। आज की जितनी भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ होगी उनको हम लोग ब्रीफ एंड समराइज फॉर्म में डिस्कशन करेंगे। सबसे पहले आप देखेंगे लेफ्ट हैंड साइड एक न्यूज़ आपको देखने को मिलेगी जो टाइटल दिया गया है, enforcement directorate seize rupee five thousand five hundred crore in Xiaomi asset over illegal remittance. Basically enforcement directorate जो काम करती है मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंडर, उन्होंने लगभग साढ़े पाँच हज़ार करोड़ रुपए के जियोमी के जो असेट है वो इलीगल रेमिटेंस के एलिगेशन को लेकर इन्होंने अटैच किए हैं और इनको ये पावर मिलती है foreign exchange management act FEMA जो एक्ट नाइनटीन नाइन्टी नाइन के थ्रू। देखो दो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, आपको याद होगा पूरे साल लगभग ये एजेंसी कंटिन्यू न्यूज़ में है एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट, और इसी को लेकर यहाँ पर डिस्कशन किया जा रहा है कि एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट के द्वारा जो एक्टिविटी करी गई है लगभग साढ़े पाँच हज़ार करोड़ रुपए की जो एसेट है इलीगल रेमिटेंस के आरोप में एसेट एक तरीके से सीज करी गई है। रेमिटेंस क्या होता है? रेमिटेंस का मतलब फॉर एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ कि मान लेते हैं कि एक भारतीय नागरिक होता है, जैसे एनआरआई जिसको बोलते हैं, काम करने के लिए किसी कंट्री में जाता है, वहाँ से जो पैसा भेजता है वो रेमिटेंस है। इन्होंने रेमिटेंस के नाम पर रॉयल्टी यानी इलीगल रेमिटेंस ली, लेकिन इन्होंने कहा कि हमने रॉयल्टी से ये पैसा कमाया, तो उसको लेकर ये इशू था और ये ओवरऑल इनको साढ़े पाँच हज़ार करोड़ रुपए का आ, आप बोल सकते हैं कि पेनल्टी या इनके जो साढ़े पाँच हज़ार करोड़ रुपए वो सेज करे एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट ने। इसके बाद बात करेंगे कि इम्पोर्टेंट समिट हुई और ये summit basically chief justice of India eleventh conference of chief minister and chief justice जो कि इनॉग्रेट करेगी प्राइम मिनिस्टर साहब के द्वारा। यहाँ पर कई सारे इश्यूज़ को लेकर डिस्कशन किया गया और इन्हीं डिस्कशन में हम कुछ मेन पॉइंट जो कवर करेंगे, क्या इंपॉर्टेंट इश्यूज़ है जो इसके अंदर डिस्कशन किए गए। फॉर एग्जांपल यहाँ पर बताया गया कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने एक स्टेटमेंट दी कि हमें अंडर ट्रायल पुअर्स के बारे में लगभग साढ़े तीन लाख करोड़, साढ़े तीन लाख करोड़ नहीं, साढ़े तीन लाख जो केसेज है पेंडिंग पड़े हैं जो कि अंडर ट्रायल है, उनको हमें बेल प्रोवाइड करने के बारे में जो है कंटिन्यू काम करना चाहिए कि बेल हम उनको प्रोवाइड कर पाएँ। इसके अलावा प्राइम मिनिस्टर ने स्टेटमेंट दी कि हमें लोकल लैंग्वेज का इस्तेमाल करना चाहिए कोर्ट्स के अंदर ताकि हर व्यक्ति तक जस्टिस को लेकर हेल्प हो। देखो इंडिजिनाइजेशन को लेकर हमारे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कई बार ये बोल चुके कि हमें इंडिजिनाइजेशन की तरफ आगे बढ़ना पड़ेगा, भारत के कानून को भा, भारतीयकरण करना पड़ेगा ताकि हर व्यक्ति उसको एक्सेस कर पाए, समझ पाए, क्योंकि जुडिशियल लैंग्वेज ऐसी होती है कि उसको सामान्य नागरिक को समझने के लिए एक तरीके से वो वो कैपेबिलिटी डेवलप नहीं हो पाती और इसलिए इसका कॉस्ट भी बहुत ज़्यादा कई बार हो जाती है। तो इसलिए हर व्यक्ति तक जस्टिस मिले इसके लिए ज़रूरी है कि इसको भारतीय भाषाओं में बदला जाए। ये प्राइम मिनिस्टर साहब की एक स्टेटमेंट है, जजमेंट एक सजेशन है। इसके बाद यहाँ पर बताया गया कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने कई सारी चीज़ें इसके अंदर डिस्कशन करी और बहुत सारी चीज़ें इसके अंदर एक तरीके से बोल सकते हैं अलग अलग इश्यूज़ पर डिस्कशन की। For example chief justice of India ने कहा कि भाई भारत के अंदर जो कानून है या भारत के अंदर जो एक तरीके से एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेटिव है, ये कहीं ना कहीं बर्डन कर रहे हैं कोर्ट्स में। और इसका क्या रीज़न है, पहली बात तो ये बताया गया कि प्रॉपर फंक्शन न करने की वजह से लेजिस्लेटिव और जुडिशरी की वजह से बहुत सारे केसेस जो है वो जुडिशरी के पास पहुंचते हैं, बहुत सारी पीआईएल यानी पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन जुडिशरी के पास पहुंचती है और उसका इम्पैक्ट ये होता है कि ओवरऑल जो इश्यूज़ है वो केसेस का नंबर और ज़्यादा इंक्रीज़ कर रहा है, उसी के बारे में डिस्कस किया गया। इनके अलावा सेंटर की तरफ से जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के प्लान थे कि नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पैनल बनाया जाए, उसको एग्री नहीं हुए सेंट्रल गवर्नमेंट। दूसरा, रिटायर्ड हाई कोर्ट के जजेस को जो जॉब्स के बारे में भी सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो एग्री नहीं हुई है। देखो, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया का प्लान ये था कि देश के अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर को लेकर एक पैनल बनाया जाए, एक नेशनल लेवल पर इंफ्रास्ट्रक्चर अथॉरिटी हो जो इसको लेकर फंक्शन करे। और चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया साहब लगातार ये बोल रहे हैं कि हमें देश की जुडिशियल जो जितनी बॉडीज़ हैं उनमें इंफ्रास्ट्रक्चर को अप टू अपग्रेड करना पड़ेगा और उसके लिए ज़रूरी है कि हमें बेसिकली एक प्रॉपर अथॉरिटी इसके लिए बनाएं। इसके बाद बताया गया कि जनरल मनोज पांडे साहब हमारे नए आर्मी चीफ होंगे, यहाँ पर मेंशन किया गया। इससे पहले chief of army staff general M M Naravane उनकी रिटायरमेंट होगी और अब नए चीफ बनेंगे। कॉर्प्स ऑफ इंजीनियर ग्रुप से बिलोंग करते हैं, पहले ऐसे आर्मी चीफ है जो कॉर्प्स ऑफ इंजीनियर से बिलोंग करते हैं, ठीक है। तो ये एक बेसिक इन्फॉर्मेशन फ्रंट पेज पे। इसके अलावा राइट हैंड साइड भी आप देखेंगे लगातार नॉर्थ वेस्ट इंडिया या नॉर्थ इंडिया सेंट्रल इंडिया के अंदर लगातार हीट वेव इंक्रीज हो रही है, टेम्परेचर राइज हो रहा है। और यहाँ पर आप देखेंगे नॉर्थ वेस्ट इंडिया में जो टेम्परेचर है 2022 में एज़ कम्पेयर टू 2010 काफ़ी ज़्यादा एवरेज रहा है। सेंट्रल इंडिया के अंदर भी एवरेज टेम्परेचर लगातार इंक्रीज हो रहा है। कई बार आपने Newspaper में पढ़ा होगा कि गर्मियों ने तोड़ा पिछले साल का रिकॉर्ड, इस तरह की चीज़ें लगातार आती रहती है, तो इसमें भी इस तरह की चीज़ें हैं। लेकिन इसके पीछे एक बड़ा रीज़न माना जाता है कि देश के अलग अलग हिस्सों में बारिश नहीं हुई है मार्च से और टेम्परेचर लगातार एक तरीके से इंक्रीज हो रहा है, जो सॉइल है वो ड्राई हो रही है तो और ज़्यादा वो एक तरीके से हीट प्रोड्यूस कर रही है। तो इसकी वजह से नॉर्थ और नॉर्थ वेस्ट इंडिया जो है वो लगातार हीट वेव को फेस कर रहा है। कहीं ना कहीं इंडिकेट किया जाता है कि भाई क्लाइमेट चेंज के का भी इसके ऊपर इम्पैक्ट है। खैर जो भी इसमें रियलिटी है वो आने वाले समय में पता चलेगा। इसके बाद यहाँ पर एक फ़ोटोग्राफ आपको नज़र आएगा। इस फोटोग्राफ में कुछ डेटा दिया गया है। मैंने थोड़े दिन पहले पढ़ा था, अभी एक रिपोर्ट आई थी क्रिशियल एक रेटिंग एजेंसी, उसने ये कहा था कि देश के अंदर एक तो फर्टिलाइज़र हमारी जो इम्पोर्टिंग कॉस्ट है वो लगातार इंक्रीज हो रही है और आइडिया है कि इस साल के एंड तक जो है एक लाख नब्बे हज़ार करोड़ रुपए की सब्सिडी हो सकती है फर्टिलाइज़र पर, ठीक है। यहाँ पर सरकार के डिसीजन के बारे में बताया गया और क्यों सरकार ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र को लेकर या ऑर्गेनिक एग्रीकल्चर को लेकर जो है वो प्रमोशन कर रही है, उसके पीछे रीज़न ये है कि सरकार ने जैसे यहाँ पर छः महीने का बताया गया कि लगभग साठ हज़ार करोड़ रुपए खर्च करना पड़ेगा सब्सिडी पर। फॉर एग्जांपल यूरिया जिसका इंटरनेशनल प्राइस है दो हज़ार चार सौ पचास, उस पर सब्सिडी है दो हज़ार एक सौ तिरासी रुपये और अब ये दो सौ छियासठ रुपये का पड़ता है। इसी तरीके से डीएपी की अगर आप देखेंगे, डीएपी हो, एनपीके हो, एमओपी हो, इन सब पर ह्यूज सब्सिडी सरकार पे करती है। इन पर सबसे ज़्यादा सब्सिडी इसलिए क्योंकि इनका सबसे ज़्यादा इस्तेमाल भी होता है, सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होता है यूरिया का, फिर डीएपी का और फिर दूसरे जो फर्टिलाइज़र है उनका इस्तेमाल होता है। और अभी इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन या कोर इंडस्ट्री का जो डेटा आया था उसके अंदर ये इंडिकेट करता है कि फर्टिलाइज़र सेक्टर जैसा है जिसने लगातार ग्रोथ करी है। और अगर आपको याद हो कोविड नाइन्टीन के फेस में जब हमारे इंडस्ट्रियल सेक्टर कॉन्ट्रैक्शन कर रहे थे, इसमें कमी आ रही थी, तब भी एग्रीकल्चर सेक्टर ने इम्प्रूवमेंट किया था और इसी पर्सपेक्टिव में फर्टिलाइज़र सेक्टर ने भी इम्प्रूवमेंट किया था। इसके बाद यहाँ पर एक न्यूज़ है, बहुत छोटी सी लेकिन इंपॉर्टेंट है, national monument tag for one thousand year old lake. एक अनंगताल लेक है या एक तरीके से मोनूमेंट है मेहरौली में, उसको लेकर ये बताया गया कि एक वन थाउजेंड ईयर ओल्ड को ओल्ड लेक को जो है वो फिर से उसको सही करना या रिस्टोर करने को लेकर माना जाता है कि तोमर किंग अनंगपाल सेकंड जो one zero six one zero six zero यानी लगभग एक हज़ारवीं एक हज़ार साठ के आसपास शासन करते थे, तो उस कॉन्टेक्स्ट में ये न्यूज़ में है। तो तोमर वंश के बारे में जब आप पढ़ेंगे UPSC में भी या जनरली आपकी हिस्ट्री के अंदर भी, तब भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है तोमर वंश के बारे में पढ़ना। और ये माना जाता है कि बाद में इस पर्टिकुलर एरिया में आज के समय जो कुतुब मीनार हम देखते हैं या कुतुबुल इस्लाम मस्क देखते हैं, मीनार देखते हैं, वो सारी चीज़ें कहीं ना कहीं इंडिकेट करती है। लेकिन इन सब के बीच में ये जो झील है, ये जो छोटी सी लेक है, इसके बारे में अभी भी हम लोग नहीं पढ़ पा रहे। इसके अलावा ये कुछ फोटोग्राफ आपको नज़र आएंगे, भले ही पॉलिटिकली क्रिटिसिज्म आपको देखने को मिलेंगे, फॉर एग्जांपल एंटी आपको नज़र आते हैं, लेकिन ये जो सबमिट होती है तो ये आपको सभी देखने को मिलेंगे। फॉर एग्जांपल अरविंद केजरीवाल जी, शिवराज सिंह चौहान, भूपेश बघेल, अलग अलग पॉलिटिकल पार्टीज से बिलोंग करने वाले सीएम। इसके बाद लेफ्ट हैंड साइड यहाँ पर एक पॉलिसी का डिस्कशन किया गया है। बिहार सरकार ने, वहाँ के सीएम नीतीश कुमार साहब ने एक एथेनॉल प्लांट को ओपन किया है बिहार में, और ये पहला green field grain based ethanol plant होगा जो देश के अंदर होगा, और ये बिहार में ओपन किया गया है और 105 करोड़ रुपए का ये प्रोजेक्ट है। आपको पता होगा देश के अंदर एथेनॉल को लेकर या जैसे हमारी फॉसिल फ्यूल पर पेट्रोल, डीजल, नेचुरल गैस, इन पर जो डिपेंडेंसी बहुत ज़्यादा है, तो उस कॉन्टेक्स्ट में हम लोग अल्टरनेट एनर्जी सोर्सेज पर काम कर रहे हैं। उसी को लेकर ये बताया गया कि भाई वन जीरो फाइव करोड़ रुपए का ये प्रोडक्ट प्लांट है, एथेनॉल प्लांट, जिसकी वजह से पेट्रोल की कॉस्ट कम होगी और एम्प्लॉयमेंट भी जनरेट होगा। बिहार में लगभग अठारह डिस्ट्रिक्ट ऐसे हैं जिसमें पर्याप्त मात्रा में, जिसको कॉर्न बेल्ट बोला जाता है, अगर प्रॉपर प्लांट्स इम्प्लीमेंटेशन होते हैं तो बिहार इसमें गेम चेंजर हो सकता है, फ्यूल की कॉस्ट कम की जा सकती है और दूसरा एक क्लीन फ्यूल को भी हम लोग प्रमोट कर सकते हैं, तो उसी के बारे में यहाँ पर डिसीजन लिया गया और सरकार ने इसको ओपन किया। इसके अलावा वेरियस कंपनीज़ के साथ भी, ऑयल मार्केटिंग कंपनीज़ के साथ भी इनका एग्रीमेंट है कि उनसे वो फ्यूल खरीदेंगे, एथेनॉल एक तरीके से ब्लेंड करेंगे। सरकार की प्लानिंग ये है कि पेट्रोल या पेट्रोलियम प्रोडक्ट के अंदर एथेनॉल में या दूसरे उसमें एक तरीके से एथेनॉल को ब्लेंड करें और इंडियन बायोफ्यूल एक तरीके से बायोफ्यूल को लेकर पॉलिसीज़ भी बनाई गई है। इसके बाद यहाँ पर देखिए कुछ फोटोग्राफ आपको नज़र आते हैं। बिहार में जो जॉब को लेकर पैशन है, खासकर जो रेलवे की जॉब को लेकर है, इसी के बारे में एक अभी स्टोरी भी आई थी बीबीसी पर। और ये बिहार में आप देखेंगे गंगा नदी के किनारे बच्चे पेपर दे रहे हैं, प्रैक्टिस कर रहे हैं और जॉब के बारे में बहुत ज़्यादा क्लैरिटी ना होने से एक फ्रस्ट्रेशन भी बच्चों के अंदर बढ़ रहा है। खासकर अभी मैंने हरियाणा से एक न्यूज़ पढ़ी कि एक लड़का था जिसने सुसाइड कर लिखा है, सुसाइड कोई सोल्यूशन नहीं है। रीज़न क्या था कि पिछले दो तीन साल से इंडियन आर्मी की जो भर्ती है वो नहीं हो रही है और जिसकी वजह से बहुत सारे बच्चे अवरेज हो जा रहे हैं। तो वो एक कंसर्न था कि भाई बहुत सारे एस्पिरेंट ऐसे जो आर्मी के लिए तैयारी करते हैं बट भर्ती ना होने की वजह से प्रोसेस जो है वो शुरू नहीं हो पाया। इसके अलावा अगर आप वर्ल्ड अफेयर में देखें कोई पर्टिकुलर न्यूज़ नहीं है जो एग्ज़ाम से डायरेक्टली लिंक हो। और संडे को बहुत ज़्यादा न्यूज़ आती नहीं है, बहुत स्टोरी टाइप में छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन जो है वो आपको देखने को मिलेगी। और स्टोरी बिल्कुल कम आप बोल सकते हैं कि स्टोरी टाइप में ही एक तरीके से इंश्योरेंस इश्यूज। इसके अलावा यहाँ पर एक टॉपिक के बारे में डिस्कशन किया गया है इलेक्ट्रॉल बॉन्ड स्कीम के बारे में। इसके बारे में थोड़ा सा मैं आपको बता दूं कि इलेक्ट्रॉल बॉन्ड में भले ही इलेक्शन हो ना हो, पॉलिटिकल पार्टीज़ को फंडिंग जो वो मिल रही है। तो इसमें मैं आपको ब्रीफ में दो चीज़ें बता दूं। पहली बात तो ये है कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को ऑथराइज़ किया गया है इसके लिए। आ, तो ये बताया गया कि लगभग 640 करोड़ रुपए बॉन्ड के थ्रू जो है इलेक्ट्रॉल बॉन्ड खरीदे गए, जिसमें एक करोड़ वैल्यू से लेकर दस लाख तक की वैल्यू के जो बॉन्ड है और स्टेट बैंक इसके लिए ऑथराइज है। इलेक्ट्रॉल बॉन्ड स्कीम के अंदर कौन सी पॉलिटिकल पार्टी जो है वो ऑथराइज करेगी उसके बारे में बताया गया कि अगर आप इलेक्ट्रॉल बॉन्ड स्कीम को देखते हैं तो वही पॉलिटिकल पार्टी जो section 29 A of representation of people act के अंडर रजिस्टर्ड है और जिनका अगर आप देखेंगे उन्होंने या तो लास्ट जनरल इलेक्शन में या लास्ट लेजिस्लेटिव असेंबली इलेक्शन के अंदर एटलीस्ट एक परसेंट वोटिंग हासिल करा हो, वो सारी पॉलिटिकल पार्टी एक तरीके से इलेक्ट्रॉल बॉन्ड को ख़रीदने के लिए या इलेक्ट्रॉल बॉन्ड के थ्रू फंडिंग को रिसीव करने के लिए एलिजिबल मानी जाएंगी। इसके अलावा सेमीकंडक्टर को लेकर सरकार की प्लानिंग क्या है कि ट्वेंटी ईयर ट्वेंटी प्लस ईयर के एक अप्रोच रहेगी, जिसके अंदर हम लोग इंडिया के अंदर सेमीकंडक्टर को लेकर काम करेंगे। इस तरह की एक इंटरव्यू दिया गया है अश्विनी वैष्णव साहब जो कि यूनियन मिनिस्टर है कि हमारा प्रोग्राम ये है कि हम लार्ज और मिड साइज़ कंपनी के साथ एक तरीके से टैलेंट को क्रिएट करें और एक एप्लीकेशन प्रोसेस हो उसको लेकर शुरू हो चुका है। ओवरऑल भारत के अंदर सेमीकंडक्टर को डेवलपमेंट करने को लेकर, मैन्युफैक्चर करने को लेकर सरकार की पॉलिसीज ये है कि इंडिया को इसके लिए एक तरीके से यहीं पर मैन्युफैक्चरिंग करी जाएगी, यहीं पर बनाई जाएगी और इंडिया इसमें सेल्फ सफिशिएंट को लेकर टारगेट कर रहा है। और क्योंकि सेमीकंडक्टर या चिप का जो इस्तेमाल है ऑटोमोबाइल और इलेक्ट्रॉनिक दोनों के अंदर लार्ज स्केल पर होता है और यूक्रेन और रशिया क्राइसिस का इम्पैक्ट इस सेक्टर पर भी पड़ा है, तो इसलिए भारत अपने चाहता है कि भाई डिपेंडेंसी कम हो इंपोर्ट पर और इंडिया में ही इस चीज़ों को डेवलपमेंट किया जाए, तो उसको लेकर एक इंटरव्यू दिया गया। आज के इंडियन एक्सप्रेस को हम लोग ब्रीफ में ही कवर करें क्योंकि बहुत ज़्यादा न्यूज़ है नहीं और इसलिए हम इसको ब्रीफ में ही कंक्लूड करने के लिए एक तरीके से एफर्ट्स कर रहे हैं। तो फिलहाल इस वीडियो के अंदर इतना ही। धन्यवाद। जय हिंद।